हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में मैं आप सबके साथ एक गजब के देसी जुगाड़ को इस्तेमाल करके आपके लिए एक बहुत ही खूबसूरत और हट करके केक की decoration लेकर के आई हूँ। और आज मैं आपको ये भी बताऊंगी कि अगर आपके पास कोई रोज़ पेटल बनाने वाला Nozzle नहीं है तब आप कैसे फ्लावर बना करके अपने केक को एक यूनिक तरीके से सजा सकते हैं। तो गाइज बहुत ही अमेजिंग सा मेथड है, आप वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा। तो यहाँ पर देखिए केक की आइसिंग तो हमने कर ली है, बहुत ज़्यादा फिनिशिंग नहीं करेंगे क्योंकि आज हम एक स्पेशल जुगाड़ को यूज़ करके इसके ऊपर एक अलग तरीके का टेक्सचर देने वाले हैं। तो ये मैंने लिया है गाजर कसने वाला ग्रेटर, आप सभी के घर में ये किचन में ज़रूर होगा। तो बस इसी को टैप करके हम केक के सरफेस पर एक टेक्सचर बनाएंगे। आपके ग्रेटर में जैसा भी साइज़ हो, छोटा हो या बड़ा हो, आप किसी से भी ये टेक्सचर बना सकते हैं। बस आपको केक के ऊपर इसे टैप करना है। ये देखिए, ऐसे ही जो दूसरा ग्रेटर आता है प्लेन वाला, उसको भी यूज़ करके फ्रेंड्स मैंने अपने चैनल पर एक यूनिक तरीके से केक की decoration शेयर की हुई है, तो आप उसे भी जरूर देखिएगा। और यहाँ पर देखिए पूरे सरफेस को हमने कवर कर लिया है, कहीं भी आपको गैप नहीं छोड़ना है। और बहुत ही खूबसूरत सा और अलग सा टेक्सचर हमारा बन गया है। और अब इस पे फ्लावर बनाने के लिए आज मैं यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड्स लीफ पेटल बनाने वाला Nozzle. मेरे पास ये दो छोटे साइज़ के Nozzle हैं, बट आज मैं बड़े साइज़ का लीफ Nozzle यूज़ करके आपको फ्लावर बनाना सिखाऊंगी। ये जो बड़े साइज़ का Nozzle है इसका नंबर है नूर आर टेन, ये देखिए। लेकिन अगर आपके पास कोई भी इनमें से Nozzle नहीं है तब भी आज के डिज़ाइन को आप आराम से बना सकते हैं। वो कैसे, चलिए देखते हैं। तो अभी तो मैंने देखिए पिंक कलर की क्रीम ली है और नूर वाला आर टेन बड़ा साइज़ का लीफ Nozzle लिया है और सिंपली इसको देखिए शेक करते हुए हम ये पेटल्स बनाएंगे फ्लावर की। ये देखिए आप चाहें तो छः पेटल वाला फ्लावर बना सकते हैं, पांच पेटल वाला फ्लावर बना सकते हैं अपनी स्पेस के हिसाब से। और ये देखिए हल्का सा शेक करने से कितनी प्यारी और ओरिजिनल जैसी पेटल हमारी बन रही है। ये देखिए बहुत ही सुंदर सा फ्लावर बना है फ्रेंड्स, ये देखिए। और ऐसे ही मैं चार से पांच फ्लावर और बनाऊंगी लगभग अपने आधे केक को कवर करते हुए। अब आप कहेंगे हमारे पास तो ये लीफ Nozzle कोई सा भी नहीं है, तब आप फ्रेंड्स पाइपिंग बैग को लीजिए, उसमें उल्टा we cut दीजिए और तब भी आप इस तरीके से फ्लावर बना सकते हैं। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है आपको रोज़ पेटल बनाने वाला Nozzle ही हो तभी आप फ्लावर बना सकते हैं। तो इस ट्रिक को ज़रूर आजमाइएगा। और यहाँ पर देखिए कुछ पाँच कुछ छः पेटल वाले मैंने रैंडमली ऐसे ही फ्लावर बना दिए हैं और लगभग आधा केक हमारा इससे कवर हो गया है। आप कोई सा भी दूसरा कलर यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर पिंक कलर यूज़ किया और मुझे ये केक बहुत ही सुंदर लग रहा है इस कलर से। और अब देखिए सेम इसी Nozzle से, इसी कलर की क्रीम से मैं नीचे वाला बॉर्डर बना रही हूँ। सिंपली टैप करते हुए छोटी-छोटी पत्तियाँ हम बनाएंगे। आप चाहें तो आगे पीछे करके भी बॉर्डर बना सकते हैं, बट ये वाला मुझे बहुत ही सुंदर लग रहा है। ये देखिए तो चारों तरफ हम ये केक का बॉर्डर बना लेंगे। अब इन फ्लावर्स पर थोड़ी सी और ओरिजिनल डिटेलिंग करने के लिए मैंने ली है येलो कलर की क्रीम और सिंपली उसको पाइपिंग बैग में भर करके एक छोटा सा छेद कट किया है और इसकी मदद से बीच में हम कुछ इस तरीके की डिटेलिंग करेंगे। सिंपली डॉट्स में बना रही हूँ, बस पाइपिंग बैग को ऊपर की तरफ खींच रही हूँ जिससे जो डॉट्स हैं वो थोड़े लंबे और उभरे हुए बन रहे हैं, जैसे कि फ्लावर्स के बीच में होते हैं।
तो सभी फ्लावर्स के बीच में हम ये डिटेलिंग करेंगे। अब इन फ्लावर्स के आसपास मैं ग्रीन कलर की लीव्स आज नहीं बना रही हूँ, आज मैं पर्पल शेड यूज़ कर रही हूँ। मेरी जो पिंक कलर की क्रीम बच गई थी उसी में मैंने लिक्विड पर्पल कलर डाला, जिससे क्रीम का टेक्सचर काफ़ी सॉफ्ट हो गया और उसे मैंने पाइपिंग बैग में भर करके देखिए उल्टा वी कट दिया है और इससे मैं लीव्स बनाऊंगी। ऐसा करने से जो हमारी फ्लावर की पेटल है वो इन लीव्स से थोड़ी अलग दिखेंगी और केक सुंदर भी लगेगा। यहाँ पर जो आधा सरफेस हमारा केक का बचा था वहाँ पर मैंने येलो क्रीम से देखिए पर्ल वाला बॉर्डर बनाया है और जो वाइट सरफेस हमें खाली दिख रहा है अब वहाँ पर मैं वाइट एडिबल पर्ल्स सेट कर रही हूँ। और अभी हाल ही में फ्रेंड्स मैं मार्केट गई थी, वहाँ पर मुझे ये नॉन एडिबल गोल्डन बटरफ्लाइज का पैकेट मिला तो मैं वहाँ से परचेज करके लाई। तो एक मैंने देखिए बटरफ्लाई भी यहाँ लगा दी है और केक कितना सुंदर लग रहा है। तो देखिए किचन केक नॉर्मल बर्तन से ही हमने टेक्सचर बनाया और लीफ बनाने वाले Nozzle को यूज़ करके हमने ये फ्लावर्स बनाए हैं। और अगर आपके पास वो Nozzle भी नहीं है तब मैंने आपको बता ही दिया है, पाइपिंग बैग में उल्टा वी कट करके भी आप ये फ्लावर्स बना सकते हैं। तो आज की decoration, आज का ये मेथड, आज का कलर कॉम्बिनेशन आपको कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। और हाँ, बिना देरी किए इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। साथ ही चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करके साइड में दिया गया बेल आइकन जरूर दबाइएगा। आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया सा और सीखने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।